नमस्कार, मैं हूं दीपक भंडारी और आप देख रहे हैं dee4uNews। चर्चा करेंगे दिन भर की बड़ी खबरों पर। पंजाब सरकार की ओर से बाबा फरीद मेडिकल यूनिवर्सिटी के vice chancellor doctor Raj Bahadur का इस्तीफा मंजूर कर लिया गया है। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने इस इस्तीफे को पंजाब के गवर्नर बी एल पुरोहित को भेज दिया है। वहां से मंजूरी मिलते ही यूनिवर्सिटी को नया वाइस चांसलर दे दिया जाएगा। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले पंजाब सरकार ने सेहत मंत्री चेतन सिंह जौड़ा माजरा बाबा फरीद यूनिवर्सिटी से जुड़े medical college Guru Gobind Singh medical college में दौरा करने के लिए गए थे। वहां पर मंत्री को गद-, पड़े हुए गद्दे गंदे और फटे हुए दिखे थे। इस पर उन्होंने वाइस चांसलर को फटकार भी लगाई थी और मंत्री ने vice chancellor doctor Raj Bahadur को बेड पर लेटने को भी कहा था। इसका जो वीडियो है सोशल मीडिया पर खासा वायरल हुआ था। इसके बाद vice chancellor doctor Raj Bahadur की ओर से अपने पद से इस्तीफा दे दिया गया था। हालांकि इस्तीफे को लेकर मुख्यमंत्री भगवंत मान ने वाइस चांसलर से बात की थी और उन्हें इस्तीफा वापस लेने को भी कहा था। हालांकि वाइस चांसलर ने इसे अपनी जलालत माना था और इस्तीफा लेने से मना, वापस लेने से मना कर दिया था। वहीं विधानसभा के स्पीकर कुलतार सिंह सिधवां ने भी कहा है कि पूरा ढांचा ही बिगड़ा हुआ है। एक मेडिकल कॉलेज में नहीं, किसी भी सरकारी दफ्तर में चले जाइए, आम आदमी की कहीं सुनवाई ही नहीं होती है। हम सभी को इकट्ठे होकर सिस्टम को सुधारना होगा।
ਦੇਖੋ ਜੀ, ਵੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਹੋ ਸਕਦੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ।
ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਆਈਆਂ ਸੀ, ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਸਮਰਥਨ ਦਿੰਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਸੀ।
ਅਹ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਿਗੜਿਆ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲਾ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਨਹੀਂ, ਸਰਕਾਰੀ ਕਿ- ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਚਲੇ ਜਾਓ,
ਜੀ। ਜੀ। ਜੀ।
ਉੱਥੇ ਆਮ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
ਜੀ।
ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਠਹਿਰਾ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਔਰ ਠੀਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹਦੇ ਗੱਦੇ ਆ ਗਏ ਹੁਣ।
ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਕਰ ਜੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ, ਗਲਤੀ ਕਿਹਦੀ ਮੰਨਦੇ ਜੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ?
ਮੈਂ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਹੀ ਤੇ ਗਲਤ ਕਹਿ ਸਕਾਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪ ਸਹੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ।
ਜੀ।
Thank you.
Bhajpa के राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुघ का कहना है कि अरविंद केजरीवाल को यह स्पष्ट करना चाहिए कि अब 26 जनवरी को राष्ट्रीय स्मारक का जब अपमान हो रहा था और दिल्ली का माहौल खराब करने की साजिश कौन रच रहा था, इसमें कौन लोग शामिल हैं। आपको बता दें कि कुछ दिन से पंजाब के कैबिनेट मिनिस्टर लालजीत सिंह भुल्लर का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वह दीप सिंह सिद्धू के साथ दिखाई दे रहे हैं। ये 26 जनवरी का वीडियो है जब दिल्ली में किसानों की ओर से मोर्चा लगाया गया था और तीनों कृषि कानूनों का विरोध किया जा रहा था।
ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਖੁਦ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸਮਾਰਕ ਦਾ ਅਪਮਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਕੌਣ ਰਚ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ, ਕੌਣ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਭਰਾ ਭਰਾ ਨੂੰ ਲੜਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਪਸ਼ਟ ਕਰੋ ਕਿਹਦਾ ਲੈਣਾ ਔਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਾਓ, ਬਾਅਦ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਓ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬਾਗਡੋਰ ਸਮੇਟਤੀ। ਜਨਤਾ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਆ 26 ਜਨਵਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਰਚੀ ਗਈ ਸੀ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਔਰ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ, ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ।
पूर्व केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने अपने भाई बिक्रम सिंह मजीठिया को राखी बांधी और इसकी तस्वीरें उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की हैं। आपको बता दें कि एक दिन पहले ही बिक्रम सिंह मजीठिया को जेल से जमानत मिली थी। इस पर हरसिमरत कौर बादल ने कहा था कि अब वह अपने भाई को राखी बांधने के लिए जेल नहीं जाएंगी, बल्कि घर में ही राखी बांधेंगी। जेलों में बंद बंदी सिखों की रिहाई के लिए शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की ओर से प्रदेश में भर में शनिवार से काली पगड़ियां बांधकर प्रदर्शन किया जाएगा। यह जानकारी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष एडवोकेट हरजिंदर सिंह धामी ने दी।
ਇੱਕ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਈ ਸੀ ਇੱਕ WhatsApp ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰੀਸ਼ਦ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਇਹ ਆਦੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬਾਨ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿਰੰਗੇ ਲਹਿਰਾਏ ਜਾਣ ਤੇ ਕਲਚਰਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣ। ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ਿੱਦਤ ਨਾਲ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕੇਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹਸਤੀ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਆ। ਇਸ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੋਈ ਵੀ ਝੰਡਾ ਜਾਂ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਝੁੱਲ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਖਾਲਸੇ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਆ ਤੇ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕ ਰਹੂਗਾ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੇਵਲ ਤਾਂ ਕੇਵਲ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਤੇ ਗੁਰਮਤਿ ਆਸ਼ੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹੋ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਰੀ- ਰਹੁ ਰੀਤਾਂ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਅੱਜ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ, ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਨੇ, ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਰੰਤ ਹੁਕਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲਿਆ ਜਾਵੇ।
मुख्यमंत्री भगवंत मान की ओर से वीरवार को रेत और बजरी माइनिंग नीति में संशोधन करने की मंजूरी दे दी है, ताकि लोगों को सस्ती रेत, बजरी और बिल्डिंग मटेरियल मुहैया करवाया जा सके। आपको याद होगा कि सरकार जनता से ये वायदे करके सत्ता में आई थी कि अवैध माइनिंग पर काबू पाया जाएगा, रेत माफिया और शराब माफिया की कमर तोड़ी जाएगी और लोगों को सस्ती रेत मुहैया करवाई जाएगी। लेकिन सरकार बने पांच महीने होने को हैं, इसके बावजूद सरकार की ओर से अभी तक कोई माइनिंग पॉलिसी नहीं बनाई जा सकी है जिससे जनता को सस्ती रेत मुहैया करवाई जा सके, जिस कारण सरकार की फजीहत हो रही थी। अब मुख्यमंत्री भगवंत मान ने माइनिंग पॉलिसी में बदलाव को मंजूरी दे दी है। चुनाव में फ्री स्कीम्स के वायदों पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस एनवी रमना ने एक वाकया सुनाया और कहा, मेरे ससुर किसान हैं और वह जहां रहते हैं वहां सरकार ने बिजली कनेक्शन देने पर रोक लगा दी थी। इस पर उन्होंने मुझसे पूछा भी क्या इसके खिलाफ याचिका दाखिल की जा सकती है, लेकिन कुछ महीने बाद सरकार ने ऐलान किया कि जिनके पास बिजली का अवैध कनेक्शन है उन सबका कनेक्शन अब वैध हो जाएगा। बताइए ये किस तरह का वेलफेयर स्कीम है? जो लोग कनेक्शन के लिए इंतजार कर रहे थे उन लोगों को छोड़ दिया गया। हम क्या संदेश दे रहे हैं? अवैध काम करने वालों को फायदा हो रहा है। मैं अपने ससुर को कोई जवाब नहीं दे सका। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने चुनाव आयोग को कड़ी फटकार भी लगाई। चीफ जस्टिस एनवी रमना ने आयोग से पूछा कि आपने हल्फनामा कब दाखिल किया? रात में हमें तो मिला नहीं, सुबह अखबार देखकर पता चला। आपको बता दें कि भारत जैसे गरीब देश में इस तरह का रवैया ठीक नहीं है कि मुफ्तखोरी की राजनीति हो रही है। चुनावों के दौरान घोषणा कर, घोषणाएं करते समय राजनीतिक पार्टियां ये सोचती नहीं कि पैसा कहां से आएगा, मात्र चुनाव जीतने के लिए वह वायदों की झड़ी लगा देते हैं। मुफ्त चुनावी वायदे किए जाते हैं और फिर जनता को भ्रमित कर कर उनसे वोट लिए जाते हैं। आपको यह भी बता दें कि पंजाब में विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी की ओर से 18 साल से अधिक उम्र की तमाम महिलाओं को एक हजार रुपए महीना देने का वायदा भी किया था, लेकिन अभी तक उस वायदे का कुछ मना नहीं। इसी तरह शिरोमणि अकाली दल ने भी हर महिला को दो हजार रुपए देने का वायदा किया था। कांग्रेस ने घरेलू महिलाओं को दो हजार रुपए हर महीने देने का वायदा किया था। इसके अलावा भी और भी कई सी घोषणाएं तमाम राजनीतिक पार्टियों की ओर से की गई थी। उनका मकसद था केवल चुनाव जीतना। देश की खराब आर्थिक हालत को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने भी निशाना साधा और मुफ्त की योजनाओं को बंद करने की कोशिश का आरोप लगाते हुए कहा, अग्निवीर योजना, आठवें वेतन आयोग के गठन से इनकार जैसे कारण से सवाल उठ रहे हैं कि क्या केंद्र सरकार की आर्थिक हालत ठीक नहीं है। उन्होंने पूछा कि केंद्र सरकार का सारा पैसा आखिर गया तो कहां गया? फिर खुद ही इसका जवाब देते हुए उन्होंने यह आरोप लगाया कि केंद्र सरकार ने अपने दोस्तों और अरबपतियों का 10 लाख करोड़ रुपए का कर्जा माफ कर दिया है। उन्होंने यह भी दावा किया कि 5 लाख करोड़ रुपए का टैक्स भी माफ किया गया है। इस, अब इसमें कितनी सच्चाई है ये तो या तो आरोप लगाने वाले अरविंद केजरीवाल जानते हैं या फिर सरकार ही जानती है। लेकिन आपको ये बात, एक बात और बता दें कि कुछ दिन पहले वरुण गांधी की ओर से भी एक ट्वीट किया गया था जिसमें उन्होंने धन पशुओं का 10 लाख करोड़ रुपया कर्जा माफ करने की बात कही थी। बांदा से फतेहपुर जा रही नाव यमुना नदी में डूब गई। नाव में 35 लोग सवार थे, इसमें 17 लोग लापता बताए जा रहे हैं, जबकि 15 लोग तैरकर बाहर आ गए। वीरवार को दोपहर 3 बजे महिलाएं रक्षाबंधन पर राखी बांधने के लिए नाव पर सवार होकर मायके जा रही थी। पानी का बहाव तेज होने से पतवार टूट गई, जिससे नाव अनियंत्रित हो गई और वह डूब गई। गोताखोरों ने लापता लोगों की तलाश शुरू कर दी है और अब तक 3 शव निकाले जा चुके हैं। नाव पलटने की घटना पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गहरा दुख व्यक्त किया है। महाराष्ट्र के जालना में आयकर विभाग ने 5 बिजनेस ग्रुप्स के ठिकानों से करीब 390 करोड़ रुपए की बेनामी संपत्ति जब्त की है। रेड में इनके यहां से अट्ठवंजा करोड़ रुपए नकद, 32 किलो सोने के आभूषण, 16 करोड़ रुपए के हीरे मोती बरामद किए हैं। आयकर विभाग की टीम को कैश गिनने में करीब करीब 13 घंटे लग गए। कुछ कर्मचारियों की कैश गिनते गिनते तबीयत भी खराब होने लगी थी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वीरवार को जगदीप धनखड़ को 14वें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ दिलाई। राष्ट्रपति भवन में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने पद और गोपनीयता की शपथ ली। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद थे। देश में रक्षाबंधन का त्योहार धूमधाम से मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी आज दिल्ली में अपने निवास पर बच्चियों के साथ रक्षाबंधन मनाया। इस दौरान पीएमओ में काम करने वाले सफाई कर्मियों, दर्जा चार कर्मचारियों, माली, ड्राइवर आदि की बेटियों ने उन्हें राखी बांधी। प्रधानमंत्री को राखी बांधकर बच्चियां काफी खुश दिखाई दे रही थी। अधिकारियों ने इसका वीडियो ट्विटर पर शेयर किया। वीडियो को लोग पसंद भी कर रहे हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर जनता को रक्षाबंधन की शुभकामनाएं दी। साथ ही बच्चियों से राखी बंधवाने के बाद लिखा, इन बेटियों के साथ एक बहुत ही खास रक्षाबंधन है।
वहीं कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने ट्विटर पर भावुक पोस्ट शेयर किया। उन्होंने लिखा, भाई बहन के पवित्र रिश्ते का सबसे खूबसूरत दिन आज देश भर में राखी का त्योहार धूमधाम से मनाया जा रहा है। रक्षाबंधन के पावन पर्व पर सभी देशवासियों को मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। मैं कामना करता हूं कि हर भाई बहन के बीच का प्यार हमेशा बना रहे। साथ ही उन्होंने कुछ तस्वीरें भी शेयर की हैं। दिल्ली से सटे गुरुग्राम में एक हाई प्रोफाइल क्लब के बाहर मारपीट का मामला सामने आया है। उद्योग विहार एरिया के पास एक क्लब के बाहर कुछ बाउंसर के साथ कुछ बाउंसर ने एक लड़की के साथ मारपीट की घटना कुछ दिन पुरानी बताई जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बाउंसर ने पहले तो लड़की के साथ छेड़छाड़ की, जिसका विरोध उसके दोस्तों ने किया। इसके बाद बाउंसर ने सभी को सड़क पर ले जाकर डंडों और लाठियों से पीटा। इतना ही नहीं, उनसे पैसे भी छीन लिए गए। दुनिया भर में शादी की परंपराओं को लेकर कई अनोखी रस्में निभाई जाती हैं। इन दिनों ऐसा ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इंस्टाग्राम पर शेयर किए गए इस वीडियो में दिखाया गया है कि किस तरह एक दूल्हा दुल्हन मंडप में शादी की रस्मों को निभाते हुए लड़ने लगते हैं। इसमें दिखाया जा रहा है कि दुल्हन ने दूल्हे को खिलाने की कोशिश की और दुल्हन ने उसे रोकने की कोशिश की और खुद उसे खिलाने लगी। इसे लेकर दोनों के बीच लड़ाई होने लगी। वहां पर मौजूद लोग इसे देखकर हैरान हो गए और दूल्हा दुल्हन को रोकने की कोशिश की। हालांकि इस क्लिप के अंत में दूल्हा मुस्कुराता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि पत्नी जबरदस्ती उसे खाना खिलाने के लिए और रस्में जीतने के लिए हाथापाई पर उतर जाती है। आज के लिए बस इतना ही। कल आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।